नौकरी पर है आपका हक, चले लक्ष्य से लक्ष्य तक, बेरोजगारी से करने दो दो हाथ। लक्ष्य आ रहा है ऑनलाइन अपनी पूरी टीम के साथ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the Ground Network, मैं हूं आपके साथ विक्रम इंदौरा। आज मैं सिरसा जिले के गांव रुपावास और जोड़कियां के बीच के खेतों में मौजूद हूं और आप ये देख सकते हो ये स्कॉट 340 ट्रैक्टर है और इसके ऊपर जो हम कह सकते हैं जो चलाने वाली सीट है ये लड़की बैठी हुई है। ये लड़की समय जो है ट्रैक्टर को चलाती है और माँ बाप का किस कदर हाथ बंटाती है, इन तमाम जानकारियों के लिए हम इनसे बात करेंगे। वहीं बता दें कि जिस तरीके से महिला सशक्तिकरण की बात सरकार के द्वारा की जाती है, आज के दौर में हम देखें तो महिला को महज चूल्हे चौके तक सीमित कर दिया गया है। कोई भी अपने घर से बेटियों को निकलने नहीं देता, उन पर तमाम तरह की जो कंडीशन जो समाज लगाता है। वहीं एक तरफा ऐसे माँ बाप भी हैं जो लड़की को बड़ी मजबूती के साथ हम कह सकते हैं कि लड़का और लड़की में किसी प्रकार का कोई भेदभाव न करके उन्हें आगे बढ़ने का मौका देते हैं। उन्हीं के लिए ये एक प्रेरणा की बात है कि रुपावास के जो किसान हैं, विनोद कुमार की लड़की है और खुद ट्रैक्टर को चला करके जरूरत होती है पशुओं के लिए वो खुद लेने जाती है। आइए हम इनसे आज बात करेंगे। जी, क्या नाम है?
नवीन।
नवीन, कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
प्लस वन में।
अच्छा, आप खुद ट्रैक्टर को चला करके ये ये पशुओं के लिए ले जाती हो?
हाँ।
अच्छा, पिछले कितने सालों से ये काम कर रही हो आप?
दो सालों से।
दो सालों से कर रही हो। इसके अलावा और कुछ क्या क्या आप अपने माँ बाप का हाथ बंटाती हो?
घर में भी काम होता है वो भी करवाते हैं और खेत का जो काम होता है वो भी साथ में करवाते हैं सारा काम।
जी। जी। अच्छा, इसके अलावा हम देखते हैं कि आपकी पढ़ाई भी चल रही है, तो पढ़ाई पर किसी तरह का कोई प्रभाव नहीं पड़ता?
नहीं, टेंथ में 95.4% बने हैं।
मैट्रिक में?
यस।
अच्छा, इसके अलावा हम जानना चाहेंगे कि हम उन तमाम लड़कियों को देखते हैं जिनके माँ बाप हैं वो उन्हें घर से बाहर निकलने नहीं देते, तमाम तरह की कंडीशन उन पर लगाई जाती है, तो क्या कहना चाहोगे आप?
नहीं, ऐसी कंडीशंस नहीं होनी चाहिए, सभी को मौके मिलने चाहिए।
जी।
मेरे मम्मी पापा तो मुझे हर मौका देते हैं और हर माँ बाप को उनकी बेटियों को ऐसे मौके देने ही चाहिए।
जी। जी।
उनका साथ देना ही चाहिए।
जी। आगे की अगर आपके भविष्य की बात करें तो आपका भविष्य का कोई फील्ड बताइए, आप किस फील्ड में जाना चाहती
मैं एयरफोर्स में जाना चाहती हूँ।
हो? अच्छा, इसके लिए आप कितने घंटे मेहनत करती हो, सुबह कितने बजे उठते हो?
सुबह पाँच बजे उठती हूँ और पढ़ाई के साथ साथ खेत का और घर का काम भी करवाती हूँ।
अच्छा। अच्छा, और इसके अलावा आपकी किस सब्जेक्ट में ज़्यादा रुचि है?
मेरी इंग्लिश में ज़्यादा है।
अच्छा, इंग्लिश में ज़्यादा है।
हाँ।
आप ट्रैक्टर चला करके खुद हरा लेने के लिए आती हो, जब आप गांव के बीच से गुजरती हो तो तमाम तरह के लोग आपको देखते हैं, आपके मन में किसी तरह का कोई शंका होता है उस वक्त?
नहीं होता।
जी।
शंका मेरे मन में तो नहीं होती है।
जी। तो आप उन तमाम जो लड़कियां हैं जो इस तरीके के जो कामकाज से बचती है, जो शंका मानती है भी हम ये ऐसा नहीं करेंगे, उन लड़कियों के लिए क्या मैसेज देना चाहती
उनको भी आगे आना चाहिए, हर काम में आगे आना ही चाहिए, क्योंकि आज की स्त्री ऐसी है कि हर काम कर सकती है, पीछे हटने वालों में से नहीं है।
जी। जी। जी।
इसलिए मैं उनसे यही कहना चाहूँगी कि उन्हें भी हर फील्ड में आगे आना चाहिए और वो सब कुछ कर सकती हैं जो वो चाहती हैं।
जी। जी।
बस।
तो इसके अलावा इनकी माताजी हैं। अच्छा जी, थारी लड़की है, ठीक है, थे आकनू यो ट्रैक्टर को काम करवाने लग रहे हो?
अब पापा ना टेम होवे तो आ बच्चा ने भी माने खेत में लेके आना पड़े, जद भी कई बारी मोटरसाइकिल लेके भी आना पड़े, बेटी चला के लियावे मन्ने सागे भी मैं कौन चला सका, माने पाबंदी है भी बहुआं ने कौन चलानी, बाकी मन्ने भी आवे चलानो।
अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा, अच्छा, लड़कियां ने पाबंदी है, ये समाज ने पाबंदी लगा रखी है भी लड़कियां है बहु है वह ट्रैक्टर कौन चला सके, लेकिन थे थारी लड़की ने ट्रैक्टर सौंप रखी है।
हाँ। हाँ। सौंप रखा भी मोटरसाइकिल लेके भी आवे, हर एक काम में हाथ बटावे, सुबह पोचा बारी भी करे, पशुओं को भी काम करावे, फिर पढ़ाई भी करे बच्चा।
अच्छा। अच्छा जी।
जरूरत पड़ने पर मैं खेत में ले गया माने रुई नरमो भी चुगावे, कणका के टाइम में भी सारो लगवावे, सारो काम करवावे मान मारा टाबर।
अच्छा। अच्छा।
एक बेटा है एक बेटी है, और पढ़ाई में भी नंबर अव्वल ले आवे।
अच्छा। अच्छा।
हाँ।
अच्छा, थे कितना पढ़े हो जी?
मैं बारह करिएड़ी है जी।
बारह करिए।
हाँ।
अच्छा, थाने खुद भी चलाना हुआ ट्रैक्टर?
हाँ जी आवे।
चला लोगे थे?
हाँ।
अच्छा, ये एक खास बात है, इनकी मम्मी जो है, इनकी मम्मी खुद भी ट्रैक्टर चलाती है, जबकि ये गुड़िया है इनकी, ये भी ट्रैक्टर चलाती है। हम कुल मिलाकर कह सकते हैं कि जो अवसर है वो अवसर दिया जा रहा है महिलाओं को आगे बढ़ने के लिए। इनके पिताजी के भी स्वतंत्र विचार हमें कहीं ना कहीं दिखाई पड़ते हैं कि अपने बच्चों को ट्रैक्टर सौंप रखा है कि आप खेत में जाइए, पशुओं के लिए चारा वगैरह हरा की व्यवस्था कीजिए, और उधर जो है उनकी जो पत्नी है वो भी खुद भी ट्रैक्टर चला लेती है, उनका ये कहना है।
भी इनका सहारा है तभी चला सकते हैं हम, बाकी समाज तो हमें नहीं देता चलाने, कहते हैं भी बेटी बहू क्या चलाए।
अच्छा जी, जी। जी। अच्छा, एक बात बताइए जी, समाज में तमाम तरह की जो कंडीशन लगाई जाती है महिलाओं को लेकर के, लड़कियों को लेकर के, उन पर आप क्या कहना चाहते हो, क्या ये सही है?
हाँ। हाँ जी। मैं नहीं, सही नहीं है।
जी।
जैसे पाबंदी लगाई जाती है उनको भी उनका हक मिलना चाहिए हर कार्य में, उनको भी आगे बढ़ने के लिए, उनकी मन की भी इच्छा पूर्ति के लिए कोई भी सरकार कदम उठाए और उनके लिए कुछ करे भी, उनको भी आगे आने का पूरा हक है, उनका अधिकार है, सारी मन की भी सारी चीज़ वो खुद कर सके, किसी किसी के पाबंद में ना रहे, कोई पाबंदी ना हो, ये हम चाहेंगे सभी के लिए, सभी औरत माताएं बहनों के लिए भी।
जी। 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 चलो, बहुत बहुत धन्यवाद जी।
धन्यवाद।
ये थे हमारे साथ नवीन, और नवीन की माता जी से हमने बात की तो इन्होंने बताया कि जिस तरीके से जो समाज है जो तमाम कंडीशन लगाता है कि महिलाएं हैं ये कार्य करेंगी, ये कार्य नहीं करेंगी, तो उन पर इन्होंने कहा कि ऐसी जो कंडीशन लगाई जाती है समाज की वो कंडीशन गलत है। महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, महिलाओं की बराबरी की बात करते हैं, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, तो इन्होंने कहा कि जो महिलाओं का अधिकार है वो अधिकार भी उन्हें मिलना चाहिए और समाज की जो संकीर्ण मानसिकता है ये मानसिकता भी हटनी चाहिए, भी जो बेटी है वो ये कार्य नहीं करेगी। जबकि आज के दौर में हम देखें तो बेटियां हैं वो लड़कों से कहीं कम नहीं है, चाहे वो बात शिक्षा की हो, देश में तमाम तरह की जो सुरक्षा देने की बात हो, तो महिलाएं हैं वो पुरुषों से आगे बढ़कर कार्य करती हुई नजर आ रही है। इसके साथ साथ हम यह भी बता दें कि आज के दौर में जो महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, वो लड़कों से किसी प्रकार कम नहीं है। अब देखने वाली बात यह होगी कि ये वीडियो बनाने का जो हमारा उद्देश्य था वो यही था कि समाज में जागरूकता फैले, महिलाओं को जो उनका अधिकार है वो अधिकार मिले, क्योंकि आज भी बहुत सारी ऐसी लड़कियां हैं जो अपने घर से बाहर निकल करके शिक्षा के दरवाजे तक नहीं जा सकती। जो समाज है वो तमाम कंडीशन उन पर थोप देता है। ये मानसिकता उनकी सरासर गलत है। सहयोगी जोगिंद्र शर्मा के साथ मैं विक्रम इंदौरा।